ओम शांति। बेहद का बाप, सौदागर, नंबर वन रचयिता, ज्ञान का सागर, संगम पर आकर हमें नए, अनोखे और ज्ञान के गूढ़ रहस्य स्पष्ट करते हैं। आज बाबा ने हमें रक्षाबंधन के गूढ़ रहस्य के बारे में बताया कि संगम पर बेहद की बड़ी माँ ब्रह्मा और शिव पिता आकर हमें राखी बांधते और तिलक देते हैं, जिससे हम सत्युगी राज्य का तिलक लेने के अधिकारी बन जाते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 29 अगस्त 2023 के मधुर महावाक्यों को। किस बात के लिए पुरुषार्थ करना है? माया रावण पर जीत पाने का। बाप से टीका लगवाने के लिए बच्चों को कौन सा पुरुषार्थ करना है? पवित्र बनना है, श्रीमत पर चलना है, ज्ञान चंदन घिसना है। ब्राह्मणों का धंधा कौन सा है? गीता सुनाना। हमें कौन सी प्रतिज्ञा करनी है? हम आपका सपूत बच्चा बन, पवित्र बन, आपसे वर्षा लेंगे। राज्य भाग्य कौन लेंगे? जो पवित्र रहेंगे। कौन कौन से उत्सव चलते आए हैं? राखी, दशहरा, नवरात्रि, शिवरात्रि, दीपावली। हम किस किस की जीवन कहानी बता सकते हैं? राम सीता की, शिव बाबा की, लक्ष्मी नारायण की, ब्रह्मा विष्णु शंकर की। भक्ति में भिन्न भिन्न प्रकार के चित्र बनाने को क्या कहा जाता? Waste of money, waste of time, waste of energy. अधिकतर देवियों की पूजा क्यों होती है? क्योंकि मेजॉरिटी माताओं की है। नंबर वन रचता और नंबर वन रचना कौन? नंबर वन रचयिता, नंबर वन नंबर वन रचता और नंबर वन रचता, क्या बोल रही हूँ मैं? नंबर वन रचता और नंबर वन रचना कौन है? नंबर वन रचता शिव बाबा, नंबर वन रचना श्री कृष्ण। बाबा ने इस पढ़ाई के विषय में क्या बताया? बुद्धि को भटकाना नहीं है, हमको पढ़ना और पढ़ाना है, व्यर्थ बातों का वर्णन चिंतन नहीं करना है, पढ़ाई के समय अपना फुल अटेंशन पढ़ाई में देना है। बाबा हमको विश्व का मालिक बनाने के लिए पढ़ाते हैं। बाबा सौगात में हमें क्या देते हैं? अपना सब कुछ।
खाता जमा करने की विधि क्या है? सर्विस करना, बाप को याद करना, अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करना। असोच बन बुद्धि को फ्री रखने से क्या लाभ होते? बाप की शक्ति मदद के रूप में अनुभव होती, सेवा की वृद्धि स्वतः होती। परमपिता परमात्मा द्वारा स्थापन राज्य की महिमा क्या है? सदैव सुख, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, मर्यादा पुरुषोत्तम, वाइसलेस दुनिया, ऑलमाइटी अथॉरिटी राज्य। किसको क्या कहा जाता है? एक की याद को असोच बनना, मुख मीठा करने को सर्व वरदान लेना, घर घर में स्वर्ग होने को दीपावली आना, राखी बांधने के उत्सव को पवित्रता की प्रतिज्ञा करने का उत्सव, श्रीमत पर ज्ञान का चंदन घिसने व पवित्र बनने को स्वराज्य लेना। क्या होने से क्या होता है? पतित होने से तमो प्रधान बन जाते, देवाला मारने और बीमारी होने से दुख होता, पवित्रता की प्रतिज्ञा करने से सूर्यवंशी घराने का तिलक मिलता, माँ के राखी बांधने और बाप के तिलक देने से हम राजा रानी बनते, अपनी उपराम स्थिति द्वारा सर्व बातों से किनारा करने से एक बाप के सहारे का अनुभव होता। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। संगम पर हमारी बड़ी माँ ब्रह्मा हमें राखी बांधती और शिव पिता हमें वरदानों से भर देते और हमें स्वराज्य का तिलक देते हैं, जिससे हम आत्माएं संगम युग पर सदा पवित्र रहने की प्रतिज्ञा करती हैं और इसके फलस्वरूप हमें सतयुग में 21 जन्म स्वर्ग का राज्य भाग्य प्राप्त होता है। तो संगम पर की हुई प्रतिज्ञा को हमें सदैव कायम रखना है। ओम शांति।